Good morning engineering students. यहाँ इस वीडियो को बनाने का एक मेरा उद्देश्य था, आप लेफ़्ट साइड में देख रहे होंगे। आ, मुझे एक मौका मिला था करीब thermal power plant, biomass thermal power plant Ghazipur में, और इसको लीड करने का एक मौका मुझे मिल गया था 2006 23 सितंबर। और पाइलिंग जो से कहिए तो सिविल मतलब अगर हम कहें कि construction of biomass thermal power plant, ये 15 मेगावाट का गाज़ीपुर में है। तो ये पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट करीब 70 करोड़ का था उस समय। और 2000 मतलब 23 सितंबर जब मैंने साइट को संभाला तो साइट क्लाइंट की तरफ से मैं साइट पे था और मेरा काम यही था कि जितने भी कॉन्ट्रैक्टर्स थे उनको रिसीव करना, उनके एज पर कॉन्ट्रैक्ट काम करना और दिन भर जितना काम हुआ है उसकी साइट प्रोग्रेस रिपोर्ट बना के अपने मालिक को देना। तो यही साइट इंचार्ज का काम भी होता है, यही प्रोजेक्ट मैनेजर का भी काम होता है। चूँकि ये छोटा प्रोजेक्ट था तो यहाँ पर एक तरह से मैं साइट इंजीनियर, प्रोजेक्ट मैनेजर और मतलब सारे रोलों को करना था। और साथ में मेरे पास कोई और अदर हैंड में एक रिटायर्ड एलडी भारद्वाज जी थे, जो कि श्री ये पावर कॉरपोरेशन के उत्तर प्रदेश के रिटायर्ड सीजीएम थे। तो इलेक्ट्रिकल से थे, तो वो उनका सिविल में उतना नहीं था, तो लेकिन फिर भी उनका एक आ, हमारे पीछे एक आशीर्वाद था और मालिक जसबीर सिंह जी का एक सहयोग था कि नहीं आप दीपक सिंह करो, हो जाएगा। तो इस साहस के साथ मैंने इस प्रोजेक्ट को किया और आप लोगों के आशीर्वाद से लगभग सिविल का मैंने इसको ये माना कि ये एक मैं कॉलेज बना रहा हूँ, तो हर चीज़ के फ़ोटोग्राफ्स को और वीडियोस को, ड्राइंग्स को, डॉक्यूमेंटेशन को, चूँकि जो भी मेरे पास आता था तो वो अपनी डॉक्यूमेंटेशन देता था, तो उस डॉक्यूमेंटेशन को फॉर्मेट में करना और चाहे वो बॉयलर की हो, टरबाइन की हो, सिविल की हो या इंस्ट्रूमेंटेशन की हो, तो सारी इंजीनियरिंग, चूँकि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में लगभग सारी चीज़ें, सारी इंजीनियरिंग आ जाती हैं, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स भी इसके अंदर आ जाता है। साढ़े क्योंकि 110 वोल्ट की डीसी सप्लाई को मेंटेन रखना पड़ता है कि अगर शटडाउन हुआ तो वो ऑक्सिलरी जो हमारे हैं वो आइटम हमारे 110 वोल्ट डीसी से चलते रहें। तो इसका 516 दिन करीब काम हुआ और इसमें सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल फोटोग्राफ से आप देख रहे होंगे। नीचे appointment letter and minutes of meet मैं अपने तरफ से कुछ क्रिएटिव करता रहता था। साइट प्रोग्रेस रिपोर्ट और ये मिनट ऑफ मीट्स ये तो पहले से भी थी, और लेकिन हर हफ्ते करता था और कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ बैठ के, मालिक के साथ बैठ के और फेस टू फेस टॉक करके, और मुझे करने में बहुत अच्छा लगा। और 515 दिन कब गुजर गया पता नहीं चला, लेकिन ये था कि इसके अंदर मुझे अनुभव अच्छे मिले। और चूँकि मेरा उद्देश्य भी यही था कि आ, इसे इस किताब की तरह से बनाया जाए, इसे किताब की तरह से बनाया जाए कि जिसमें दो चार पाँच हज़ार फ़ोटोग्राफ्स भी हों, फोटोग्राफिकली अगर हम चाहें तो छात्र आपको पढ़ा दें छात्रों को, और डॉक्यूमेंट्स हों, ड्राइंग्स हों, और थ्योरी जो है थोड़ी N P T I national power thermal institute की मैंने उठाई थी, और कुछ कक्षा बारह की जो हम मैं खुद पढ़ाता हूँ सामान्य आधारित विषय में मैनेजमेंट, तो उसमें से लेके और मैंने इस काम को किया। और उसका उदाहरण आप देख भी सकते हैं फर्स्ट पेज में उधर राइट साइड में पहली फ़ोटो जिसके अंदर मैं स्टूडेंट्स के साथ हूँ। और एग्रीकल्चर में भी मेरी रुचि रही, तो चूँकि धान की भूसी से बिजली बन रही थी तो फर्स्ट तो आप एग्रीकल्चर से ही मेरी मुलाकात हुई उन्नीस सौ चौरानबे में। और उसके बाद तो इस स्टोरी को जब कवर करना होगा, इसको बनाना है, तो इसके लिए प्रॉपर एक प्रोजेक्टर और फ़ोटोग्राफ्स जो हैं वो वीडियोज़ आपके लिए, और वर्क आर्डर्स जो भी हैं, चाहे वो सिविल से लेके इंस्ट्रूमेंटेशन तक के, ये सारी चीज़ें जब तक आएंगी नहीं आपको तो और प्रैक्टिकली रूप से आप इसको देख नहीं लेंगे, तो सिविल मैकेनिकल इंजीनियर इसीलिए थोड़ा सा गड़बड़ हो गए, वरना ये डॉक्यूमेंटेशन आपको आनी चाहिए। और मैंने कॉलेजों में कोशिश की है, अब भी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन छात्रों आपके लिए है कि अगर आप आते हैं तो मैंने इस शिक्षा को कई बच्चों को निस्वार्थ बताया भी है और उन्होंने अच्छा रिस्पांस भी दिया है, तो इसका मतलब मेरी किताब सही है और ये फ़ोटोग्राफ भी सही हैं। और ज़रूर सामने देख के प्रेरणा लेना ये बड़ा अच्छी बात होती है, अगर सामने प्रेरित हो आदमी। और मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ। और बगल में सत्तर करोड़ का ये खड़ा भी है, चल भी रहा है, और इस पर मैंने दीपक सिंह इसकी जो अपशिष्ट आर एच ए एक हमने आपको दिया भी है, Deepak Singh R H A, तो ये उसी में मैं डाल रहा हूँ कंस्ट्रक्शन पंद्रह मेगावाट, तो उस प्लेलिस्ट में आपको ये मिलेगा।
और इस अनुभव को ज़रूर मैं आपको शेयर करूँगा 515 दिन के लिए। तो इसमें बैठ के और आराम से धीरे धीरे, क्योंकि 515 दिन को एक वीडियो में नहीं समेटा जा सकता, ना ही 515 पेज और 5000 फोटोग्राफ्स को। तो आप समझ सकते हैं, मैं थोड़े में अपनी बात कह रहा हूँ और बाकी आप अगर समझदार हैं तो ज़रूर समझेंगे। और मैं कोशिश करूँगा गाज़ीपुर के एक दो पॉलिटेक्निक कॉलेज में छात्रों से मिलने की आ, कि इस चीज़ को, ये एक तरह से लैब है, चूँकि चल रही है तो लैब है, ये सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट के लिए तो लैब ही है। और बाकी जैसा आप समझें, अगर आप मिलना चाहें तो ज़रूर मिलें, कमेंट्स दें, फ़ोटोग्राफ्स दें इस वीडियो पे, तो आप मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं और इसको समझ सीख सकते हैं। हाँ, नौकरी की बात आप जब समझ सीख जाएंगे तो एक चीज़ जान लीजिए, ज्ञान बोध अगर आपको हो गया तो परावर्तन निश्चित होना है, नौकरी आपको मिलनी है। और ये दो मैं छात्रों पर प्रूव कर चुका हूँ और उसका रिकॉर्ड भी मेरे पास है। तो ज्ञान बोध की तरफ बढ़ें, परावर्तन निश्चित होगा। पहले ज्ञान बोध सही अर्जित करें, क्लास में बैठ के थ्योरी और ब्लैक बोर्ड से काम नहीं होना है, थोड़ा बाहर भी निकलें, बाहर भी समय दें, दो घंटे ज़रूर दें, तभी होगा। और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता। बाकी आप समझदार हैं और ये छात्रों के लिए ही है, विशेष रूप से इंजीनियरिंग और डिप्लोमा छात्रों के लिए, सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन तक के मैं छात्रों की बात कर रहा हूँ कि थोड़ा सा इसको जानें प्रैक्टिकल। ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आप पढ़ते भी हैं, आपके विषय में है भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट फाइनल ईयर में, तो आप कोई भी प्रोजेक्ट ले लें, एक पंद्रह मेगावाट पावर प्लांट का ही प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, उस पर रिपोर्ट बनाएं। तो आप मैकेनिकल के हैं तो मैकेनिकल बनाएं, सिविल के हैं सिविल बनाएं, इलेक्ट्रिकल के इलेक्ट्रिकल बनाएं, या कंप्लीट बनाना चाहते हैं तो कंप्लीट बनाएं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको। समर में ये काम आप कर सकते हैं, समर वेकेशन सबके पास होता है फाइनल ईयर में आके गाज़ीपुर में, और आप मुझसे मिलना चाहें तो ज़रूर मिलना, मैं आपकी मदद करूँगा। आपका दोस्त Deepak Singh, R H A.